प्रभास और श्रदा कपूर की फिल्म साहो बॉक्स ओफिस पर रिलीस हो चुकी है 350 करोड रुपए में बनी फिल्म साहो को हिंदी, तमिल, मल्यालम और तेलगु भाशा में रिलीस किया गया साहो की हिंदी वर्जन ने बॉक्स ओफिस पर अपने पहले दिल 24,440 करोड रुपए का कलेक्शन किया इसी के साथ ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी ओपिनिंग करने वाली तीसरे फिल्म बन गई है एश्परे राय बच्चन ने फोटो शूट करवाया है वारल हो रही इन तस्वीरों में अश्परे अब बेहदी खूपसूरत लग रही है पिकॉक मैक्जीन के लिए करवाय गए फोटो शूट में रेट आउटफिट में अश्परे काफी स्टानिंग लग रही है साथे पिंक कलर की जड़े वे लहंगे में अश्परे की तस्वीरे काफी जादा पसंद की जा रही है सलमान ने अपने इस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीजियो शेयर किया है जो काफी जादा वारल हो रहा है वीजियो में सलमान खान खुद को चाबुक मार कर पैसे मांगने वालों से बात करते इन नजर आ रहे है सलमान पहले उन्हें खुद को कोड़े मारते हुए देखते है और फिर उनसे कोड़ा लेकर वो खुद भी वैसा करने की कोशिश करते है रनवीर सेंग फिल्म 83 की शूटिंग के लिए लंडन में थे और अब फिल्म की शूटिंग खत्म हो गई है रनवीर ने शूटिंग खत्म होने का अनौंस्मेंट एक वीडियो पोस्ट कर दिया रन्वीर ने चेर्स करते हुए वीडियो शेर की है वीडियो शेर करते हुए रन्वीर ने लिखा शेड्यून खत्व हुआ चेर्स जानवी कपूर की अपकमिंग फिल्म गुंचन सकसेना दकारगिल गर्ल का फर्स लुक सामने आया फिल्म में जानवी इंजेनियर पोर्स पालिट की भूमी का में नजर आने वाली है गुंजन सक्सेना ने 1999 में कारगल वार के दौरान फाइटर प्लेन चलाया था फिल्म के सारे पोस्टर्स काफी अटेंशन ग्राब कर रहे हैं